क्रिकेट का अकाल खत्म, PCB के नए अध्यक्ष नजम सेटी ने किया बड़ा दावा रमीज राजा को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्षपत से हटा दिया गया है अब राजा की जगध अध्यक्ष बने नजम सेटी ने बड़ी बात कह दी है नजम सेटी ने कहा है कि अब हजारों क्रिकेटर को फिर से रोजगार मिलेगा और अकाल खत्म हो जाएगा नजम सेटी पहले भी PCB चीफ रह चुके है नजम सेटी को पाकिस्तान सरकार ने अगले चार मैनों तक क्रिकेट का संचलन करने के लिए उनकी अगुवाई में 14 सदस्य पैनल की भी नियुक्ति कर दी है पाकिस्तान के प्रदानमंत्री शायबाद शरीप ने यह अधिसुचना जारी की है नजम सेटी ने ट्वीट करके कहा रमीज राजा के नेतरुत्व वाली क्रिकेट समिती अब नहीं रही 2014 का PCP समविदान बहाल हो गया है प्रतम स्रेनी क्रिकेट को पुनजी वीद करने के लिए मैनेजमेंट पैनल अतक प्रयास करेगी हजारों क्रिकेटरों को फिर से रोधकार मिलेगा क्रिकेट का अकाल खत्म हो जाएगा सेटी 2013 से 2018 तक PCP के अदेक्ष और मुख्यकारी कारी आधिकारी रहे थे उन्होंने 2018 के आम चुनाओं में इमरान खान की पार्टी की जीत के बाद अपना पर छोड़ दिया था न्यूजिलेंड के खिला 26 दिसंबर से कराची में शुरू होने वाली दो टेस्ट मैचों की स्रुमकला से कुछ दिन पहले घटे इस घटना क्रम पर अभी तक PCP या रमीज राजा ने कोई प्रतिक्रिया वेक्ट नहीं की है रमीज राजा को पूरो प्रतान मंत्री इमरान खान ने सितंबर 2020 में PCP का आदेक्शन योट किया था वो 15 महिने तक 20 पत पर थे एसान मनी के पत छोड़ने के पाथ रमीज राजा PCP के 36 पे आदेक्श बने थे वो चोथे पुरुव क्रिकेटर थे जिने ये जिम्मेदारी सोपी गई थी उनसे पहले जिन क्रिकेटरों ने ये पत संबाला था उनमें एजाजबर्ट, जावेद बुरकी और अब्दुलहबिस कारदार शामील है समीती में शाहिद आफरिदी वी शामील आदी सुचना में कहा गया है प्रदान मंत्रें PCB के 2014 के समीधान की समिक शाकी और 2019 से लागू किये गए मोजुदा समीधान को रद कर दिया है आदी सुचना के अनुसार सेटी प्रवंदन समीती का नेतरुत्व करेंगे जिसमें पूरो पाकिस्तानी खिलाडी शाहिद आफरिदी, हारुन रशीद, शफाकत राना और महिला टीम की पूर्व कप्तान सनामीर शामिल है समीती के अन्य सदस्यों में 2019 में रद किये गए संचालन बोड के पूर्व सदस्य शामिल है PCB के New Zealand के खिलाब सीरीज के लिए टीम की गुजना करने के कुछ घंटों बाद या अधी सुचना जारी की गई है New Zealand की टीम 19 सार बाद ते सीरीज के लिए पाकिस्तान का दोरा कर रही है पाकिस्तान को हाल ही में इंगलेंड के खिलाब शुन्य तीन से हार का सामना करना पड़ा था